इस पाट का शीर्षिक है बुलबुल क्या तुमने कभी बुलबुल देखी है बुलबुल को पहचानने का एक सरल तरीका है यदि तुम्हें कोई चड़िया तेज आवाज में बोलती हुई मिले तो उसकी पूँच को देखो यदि पूँच के नीचे वाली जगा लाल हो तो समझो वो चड़िया बुलबुल है जब वो उड़े तो पूँच का सिरा भी ध्यान से देखना बुलबुल की पूँच के सिरे का रंग सफेद होता है उसका बाकी शरीर भूरा और सिर का रंग काला होता है बुलबुल उची आवाज में बोलती है बुलबुल को हम लोगों से कोई डर नहीं लगता तुमें शायद एक बुलबुल ऐसी भी मिले जिसके सिर पर काले रंग की कलगी हो उसे सिपाही बुलबुल कहते है बुलबुल पीपल या बर्गत के पेड़ पर कीड़े ढून कर खाती है वो हमारी तरह सबजी और फल भी खाती है अमरूत के बगीचे या मटर के खेट पर बुलबुल काफी जोर से हमला करती है वो अपना घोसला सूखी हुई घास और छोटे पौधों की पतली जड़ों से बुनती है घोसला अंदर से एक सुन्दर कटोरे जैसा दिखता है बुलबुल एक बार में दो या तीन अंडे देती है उसके अंडे हलके गुलाबी रंके होते हैं तुम उन्हें ध्यान से देखो तो तुम्हें उन पर कुछ लाल, कुछ भूरी और कुछ बैंगनी बिंदियां दिखाई देंगी बुलबुल अभियाब सुन्रहे थे ध्वनी पाठ विशे संचालन प्रुफेसर मन्जुला माथुर पाठ समन्वे लता पांडे नर्मान संचालन प्रहुदय अलखट्टर कलाकार गीता वर्मा और दिनेश वर्मा तकनीकी नर्देशन सती इश्लाडे ध्वन्यनकन दीपक पांडे नर्मान सहयो दावुदयाल चत्रुवेदी तथा नर्मान इवं प्रस्तुती वंदना अरिमर्दन